आप सभी का सोशिलाड अपलेट फॉर्म स्वागत हैं मैं सुमील दोस्तों आज हम बात करेंगे दक्षणी भारत में एक ऐसे सासी कागी जिसके बारे में कहा जाता है कि उसके पिता ने उसको पुरूस की भांती पाला था और किसी को पता भी नहीं चला कि वो एक महिला है और उसने अच्छी तरह से सासन किया था उसरानी का नाम था रुद्रमादेवी जिनों ने भारा सु मेतर में ये आपकी गद्धी समभाली थी कहा जाता है कि काक्तिय वंस के तीसरे सासा गणपती देव ने ग्यारा सु जिनाणवी इसुद में गद्धी समभाली थी उसके 9 साल तक काक्तिय वंस चोथा एक मद्बूत ताक्त की तोड़ पर उबरा था लेकिन जैसे इसी गणपती देव की मर्ति खोती है तो उसके बाद से काक्तिय वंस चोथा वो एक तरह से खतम होने लगता हैpler लेकिन गणपती देव को हमेशा ये डर रहता था कि उसके बाद उसकी गदी को अन्समाले का क्योंकि गणपती देव को राजनी सौमला देवी से दो बेटियां हुई थी जिसमें पहली बेटी का नाम था गणपमा देवी और छोटी बेटी का नाम था रूद्रमा देवी वंस के दीन आने वाले कोटा वंस के बैत देव से करते अब उसकी छोटी बैटी जो थी रुद्रमा देवी उसको अपना उत्रा रिकाई चुन लिया लेकक और इत्यासकार विक्रम संब्ध अपनी पुस्तक जो हिंद पॉकेट बुक्स पर से प्रकासित हुई है जिसका नाभ है सोर्य गाथाओं में यह कहते हैं और लिखते हैं कि गणपती देव ने अपनी चोटी बैटी के जवान होने तक उसको लड़के की तरह पाला था लड़के की तरह उसका पालन पोसन किया था और किसी को भी यह भनक नहीं लगी थी कि वो पुरुस है या महिला है तो ऐसा क राजमस्कों के यह उनकी ठनी रहती थी आप भी जानते हैं कि जब राजाओं की आपस में क्या होती थी कि आपस में उनकी लड़ाईयां होती रहती थी परिवार के लोग भी आपस में जगडे करते रहते थी तो इसी चकर में फिर ग्रणपती देव जो फालえ उस ми यह नह तो इसलिए गणपती देव ने रुद्रमा देवी को बेटे की तरह पाला था यहां तक कहा जाता है कि बेटी जो रुद्रमा देवी थी उसके ट्रेनिंग पूरुसों के भाती हुई थी समस्त जो ट्रेनिंग हुई थी वो पूरुसों के भाती हुई थी पूरुस परिधान तो पहनती थी और उसका नाम शुक्षा टारूधर देवर रखा था हम जानते के इनंदर रूदर देवत टा वो एक काफी प्रभाव ठाले, सासक उसको माना जाता है, जबकि एक्च्वल में वो एक मरानी थी, जिसका नाम था रुदर्मा देवी. विक्रम संबत जो इतियासकार है वो लिखते हैं कि रुद्रमा देवी जो थी वो पहली महरानी थी जिसको महराजय की उपादी में देती ऐसा क्यों कि हम जानते हैं दोस्तों कि जब उसको उपादी दी गई थी तो एज फुरूस के रुप में उसको उपादी दी गई थी किसी को ये पता नहीं था कि ये रूदर्मा देवी है सारे के सारे उसको रूदर देव के नाम से जानते हैं अब खुता क्या है कि 1240 इस्वी के आसपास उसकी साधी जो है वो एक राज़कमार से कर दी जाती है जिसका नाम था वीर बदर वीर बदर से उसकी साधी होती है और गंपती देव के जिंदा रहते ही 1269 इस्वी में रुद्रमा को परसासक बना दिया जाता तीन साल बाद 1262 में खुद गद्धी से अट गए और वेटी को सतन तरफरवार 1262 में सोंग लिया 1269 तक गंपती देव के निदन के बाद रुद्रमा देवी ने पूरी तरह से गद्धी समाल ली और रुद्रमा देवी रुदर देव के रुप में वहां पे गद्धी पे विराज मालती है इसमें इत्यासकार संपत के साथ एक अन्य इत्यासकार जिस मार्कोपोला या मार्कोपोलो जिसको कहा जाता है जो एक आपका कह सकते हैं कि भारत के अंदर आने वाला एक यात्री था जिसने उसने भी आपके रुद्रमा देवी का जिकर किया है उसने कहा है कि रानी रुद्रम की दोरान मार्कु कोला ने भारत के दक्षिन राजियों से बुझे दे थी जहां पर उनकी रानी रूद्रमा देवी से भेट हुई थी मार्कु कोला लिखते हैं कि हाँ एक रानी का राज है और जो बेहत समझदार महिला है विक्रम संपत लिखते हैं कि रानी रूद्रमा के पास इतना पावर था कि केवल और केवल एक मतरस्वतंतर सासी का जो खहसकते हैं कि भारत या खहसकते हैं कि विश्वगी थी तो वो आपकी रुद्रमादेवी थी जिसे रुद्रदेव के नाव से जाना जाता है आज दोस्तों हमने बात की काक्ति एवंस के एक प्रवाव साली सासी का जो कहलाई तो सासक लेकिन वास्तों में सासी का थी उसका नाम था रुद्रमादेवी जो रुद्रदेव के नाम से परशीद होई यह लेक्टर आपको पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए थे लिए। बड़्पिटेंगे टूफे तो से घएवंसाइब की खाएग सके पारन रुद्रमादेवी जो हुए खाएग डिवेख समय होईशन, दोस्तों आपको गटेमेगे तोस्तों, यह और खाएगे, खाएगे, यह खाहएटीशन, तोस्तों, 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 न